हेलो फ्रेंड में इम्रान और आप देख रहे हैं रफ्राइडर इमी फ्रेंड आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंफोर्मेटिव होने वाली है बिकोज आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ यमाह कमपने की आरण फाइड वर्जन 3 मार्कें बहुत सी ज्यादा रण करी है तो वैस caval बहुत सारे लोगों की वर्जन 4 मार्डल कंब तक लाउच होगी तो आपको बता देता हूँ कमपने की तरफ से ऐस सा कोई भी स्टेट में नहीं आया है R15 version 4 model launch होने के बारे में मैंने खुछ यमाहा कंपनी की official website पर जाकर के चेक जाओं बस यूट्यूब आपको बेकूप बनाते हैं और आप बन जाते हो बहुत सारे यूट्यूबर्स अपने चैनल पर ये भी upload करके रखे हैं कि R15 version 4 review 2020 अब आप ही एक बात बताईए जब बाइक ही लाउंच नहीं हुआ तो रीजू बहात जाया और वो भी 2020 की बात कर रहे हैं जबकि 2020 तो खतम होने वाली है फ्रेंट्स में किसी भी पर्टिकुलर चैनल का नाम नहीं देना चाहता हूं यूट्यूब प्राइशी पॉलिटी के खिलाफ है वर्ट फ्रेंट्स आप खुद ही जाकर के देख सकते हैं फ्रेंट्स टाइटल और थम्निल कुछ और है और वीडियो पे कुछ और चलेगा तो फ्रेंट्स आपको बता दूँँ ये बिल्कुल आफवा है कमपनी के तरफ से ऐसा कोई भी स्टेट्मेंट नहीं आया है वर्जन 4 मॉडल लाँच होने के बारे में हाँ कमपनी ने ये जरूर कहा है कि आरों 5 V3 को अपग्रेट करके कुछ नए फीचर्स के साथ लाँच करेगी लाइक ब्लूटूथ कनेक्टिविटी एंड यूएश्टी फोक जो कुछ भी कमी रह गई थी इस वाइक में वह सारे चीज़ को फुल्फिल करके कमपनी फिस्टे लाँच करेगी आरों 5 V3 को तो फ्रेंट्स ये थी कुछ आज की इन्फोमीटी वीडियो और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिए और अपने दोस्तों लोग से भी शेयर कीजिएगा और अगर आपके पास थोड़ सा टाइम है तो रेट कलर के बटन को दबा करके मेरे चैनल रफ राइडर इमी को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को भी क्लिक कर लिए ताकि मैं कोई भी नई इन्फोमेटी वीडियो अप्लूड करूँ तो नोटिफिकेशन सबसे प